हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल New Fashion Hut में स्वागत है। आज की इस video में मैं आपको निक्कर और कैपरी की कटाई कैसे की जाती है बहुत ही Simple way से बताने जा रहा हूँ। मैंने कपड़ा लिया है और कन्नी वाले हिस्से पे हमने दोनों हिस्सों को मिला लेना है और टेबल के ऊपर बिछा देना है। दोनों हिस्से बराबर होने चाहिए। उसके बाद सबसे पहले हमने दो इंच का मार्क लगाना है, जो हमारे लास्टिक के लिए होगा, लास्टिक फोल्डिंग के लिए होगा। और सामने भी एक मार्क लगा लेना है। फट्टी की सहायता से इनको सीधा कर लेना है। दो इंच का मार्क लगाने के बाद इसके बाद हमने जो नीकर या कैपरी का नाप लेना है। मैं nicker ki katae करने जा रहा हूँ, इसलिए मैंने इसका लेंथ जो है वो पंद्रह इंच ली है। पंद्रह इंच पे मार्क लगा लेना है और दोनों हिस्सों को सीधा कर लेना है। आप कैपरी की जितनी लेंथ रखना चाहते हैं उतनी रखकर मार्क लगा लीजिए। उसके बाद नीचे जो पहुंचा होता है बॉटम को फोल्ड करने के लिए, मैं डेढ़ इंच का या दो इंच का आप मार्क रख सकते हो। इन दोनों मार्क को भी सीधा कर लेना है। उसके बाद दोस्तों हमने थाई का नाप लेना है, पट का। बहुत ही Simple way है। मैं लक को नाप कर आपको पट कितना रखना है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले ऐसे हमने लक को नाप लेना है। जैसे मेरा थर्टी सिक्स आ रहा है, छत्तीस इंच। ऐसा नापने के बाद छत्तीस इंच का हमने चौथा हिस्सा कर लेना है। इसको चार से डिवाइड कर लेना है, जहाँ ऐसे आप इसका चौथा हिस्सा कर लो। ये आधा हिस्सा हो गया अठारह, और इसका भी हमने आधा कर लेना है। ये हमारा चौथा हिस्सा नौ इंच आ गया है और नौ इंच में हमने लूज़ देना है। मैं पहले चार इंच लूज दे रहा हूँ, तेरह इंच आ गया, नौ प्लस चार तेरह। ये फिटिंग के लिए है। ये आप सिंपल चाहते हो साढ़े तेरह इंच साढ़े चार इंच लूज़ देना है, तो ये आप थोड़ा सा ढीला चाहते हो तो पाँच इंच लूज़ देना है। मैं साढ़े चार इंच लूज़ दे रहा हूँ, नौ चार साढ़े तेरह, और एक इंच मैं इसका मार्जिन के लिए छोड़ रहा हूँ। साढ़े चौदह इंच पे हम मार्क लगाएंगे और दो इंच हमारा चोली की या आसन की गलाई के लिए होगा। ऐसे मार्क हमने एक नीचे और लगा लेना है। लक का चौथा हिस्सा कर कर उसमें नॉर्मल के लिए साढ़े चार इंच लूज़ देना है और एक इंच मैंने जो है मार्जिन दिया है जो सिलाई के लिए है। दोनों हिस्सों को सीधा कर लेना है। उसके बाद हम आसन का मार्क लगाएंगे, जिसके चोली भी बोलते हैं। तेरह इंच पे लगाना है। तेरह इंच पे मार्क लगाने के बाद इन दोनों मार्क को सीधा कर लेना है।
ऐसे इसको सीधा कर लेना है। उसके बाद हम पहुंचे का मार्क लगाएंगे। पहुंचा हमारा ग्यारह इंच है और एक इंच में इसमें लूज़ दे रहा हूँ, बारह इंच पे मार्क लगा लेना है। बैक साइड से ये सीधा ही रहेगा, आगे की साइड से इसको दोनों हिस्सों को मिला लेना है। और जो हमने नीचे दो इंच या डेढ़ इंच छोड़ा है उसको थोड़ा सा क्रॉस मिलाना है ताकि सिलाई के वक्त हमें कोई दिक्कत ना आए। मैं इसको कटाई कर कर बताऊंगा क्या किस लिए मैंने इसको क्रॉस छोड़ा है। मार्क के ऊपर आपने कटाई कर लेनी है। ऐसी दोस्तों मैंने और भी बहुत सारी वीडियो बनाई है। जेकर आप मेरे आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ इसे लाइक एंड ज़रूर करना। किसी भी पार्ट की समझ ना आई हो या किसी तरह की और वीडियो आप चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बता सकते हो, मैं वैसी वीडियो आपके लिए लेकर ज़रूर हाजिर होऊंगा। ये देखिए नीचे मैंने ये दो इंच छोड़ा था वो थोड़ा सा क्रॉस छोड़ा है। जब हम सिलाई लगाएंगे तो ये क्रॉस ही सिलाई लगानी पड़ेगी। ये देखिए ये ऐसा हमारा फोल्ड होगा, ये दोनों बराबर हैं। ये सीधा करते तो ये हमारा नीचे वाला हिस्सा जो है कम पड़ जाना था। कन्नी को निकाल देना है। ये हमने दो हिस्सों की कटाई कर ली है। अब ऐसे ही हमने दो और हिस्सों की कटाई कर लेनी है। इसके ऊपर ही कपड़े को बिछा लेना है और ऐसे ही हमने बराबर इसकी कटाई कर लेनी है जैसे हमने पहले की है। उसके साथ साथ ही हमने इसकी कटाई कर देनी है। गलाई भी हमने सिंपल देनी है, ज़्यादा गलाई देंगे तो ये हमारा आसन जो है तंग भी हो सकता है, थोड़ा सा नॉर्मल गलाई देनी चाहिए यहाँ पे। दोस्तों हमारी ये कटाई कंप्लीट हो गई है। जेकर आप इसकी स्टिचिंग की वीडियो चाहते हो तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसे फॉलो कर सकते हो। ये सिंपल स्टिचिंग है इसकी, बहुत ही जैसे हम पजामे की या पजामे की जैसे स्टिचिंग करते हैं वैसे इसकी स्टिचिंग है। आप पॉकेट लगाना चाहते हो तो पहले आपको साढ़े तीन इंच पे एक मार्क लगाना होगा, उसके बाद डेढ़ इंच पे, और जितना आप पॉकेट का मुंह रखना चाहते हैं या गला रखना चाहते हैं वो साढ़े छः इंच है। Thank you for watching my video.